Hello friends, मैं हूं गीता और आज हम बनाएंगे गर्मियों की स्पेशल रेसिपी। दो ही मिनट में दो ही चीज़ों से बनने वाली बिना गैस जलाए ऐसी आइसक्रीम जो एक बार बनाएंगे तो बार बार खाना पसंद करेंगे और बड़े तो बड़े बच्चे भी टूट पड़ेंगे खाने के लिए। बच्चों को एक बार ये आइसक्रीम आपने खिला दी ना तो मार्केट की सारी आइसक्रीम खाना भूल जाएंगे। गर्मियों का सीजन है और ठंडी ठंडी आइसक्रीम खाना तो बनता है, तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो आइसक्रीम बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है यहाँ पे एक मीठा सा तरबूज और इसको बीचों बीच कट कर लेंगे, क्योंकि हमें आधा ही तरबूज काम में लेना है, पूरा नहीं लेना है। तो आधा हम रख देंगे और आधा हम इसमें काम में लेंगे। तो इस तरह से इसकी पतली पतली स्लाइस काट लेते हैं हम। तरबूज बहुत ही अच्छा है, एकदम मीठा है, तो हमारी आइसक्रीम बहुत ही अच्छी बनने वाली है। तो सारे को हमने कट कर लिया है। अब जो बाहर वाला भाग है ना उसको हम हटा लेंगे और अंदर वाला जो रेड पार्ट है ना इसको हम निकाल लेंगे और इसके जो एक्स्ट्रा बीज है ना वो हम हटा लेंगे। ज़्यादा बीज निकालने की ज़रूरत नहीं है, जो एक्स्ट्रा है उनको हटा लेंगे, क्योंकि इसके बीज है जो कोई कड़वे वगैरह नहीं होते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इसमें साथ रहेंगे तो भी। इस तरह से छोटी छोटी स्लाइस कट कर लेंगे हम इसकी और सारा तरबूज इसी तरह कट करके तैयार कर लेंगे। और ये देखिए हमने इसको सारा कट कर लिया है। अब हम चलेंगे, एक ले लेते हैं मिक्सी का जार और उसमें डालेंगे ये कटा हुआ तरबूज। बहुत ही सिंपल है, फटाफट बन जाती है, बिना गैस जलाए हमने इसे बनाया है और मिनटों में बनकर तैयार होती है। गर्मियों का मौसम है और ठंडी ठंडी ये आइसक्रीम किसको पसंद नहीं आने वाली है और बिल्कुल सिंपल तरीके से हमने इसे बनाया है। सारा तरबूज इसमें डालने के बाद हमने इसमें चार चम्मच चीनी डाली है। चीनी अपने मीठे के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, तरबूज कितना मीठा है उस हिसाब से भी आप चीनी कम ज़्यादा ले सकते हैं और इसमें कुछ भी नहीं डालना है। तो ये देखिए हमने इसको अच्छा से पीस लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक पिंच रेड कलर। आप चाहे तो डालें या इसके बिना भी बना सकते हैं, बस इसका कलर थोड़ा और अच्छा आ जाए इसके लिए हमने एक पिंच रेड फूड कलर डाला है इसमें। इसके बाद इसको और घुमा लिया है और इसमें हमने छलनी लगा के इसको अच्छे से छान लिया है। ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है आपको तो थोड़ा सा इसमें पानी मिला सकते हैं। तो ये देखिए छलनी से हमने अच्छे से छान लिया है और ये हमारा घोल बनकर तैयार है। बहुत ही आसान तरीका है इसको बनाना। ये हमने मोल्ड लिए हैं, एक गिलास लिया है और एक पेपर कप जो होता है ना वो लिया है। आप कोई भी जो आपके पास है वो ले सकते हैं और इसमें हम ये अच्छी तरह हमारा बैटर भर लेंगे। आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप गिलास ले लीजिए, छोटी छोटी जो गिलास आती है ना वो कांच की या फिर स्टील की हो तो वो ले सकते हैं, और पेपर कप तो मिल ही जाते हैं हम इस टाइप के, तो पेपर कप ले सकते हैं, उसमें भी अच्छे से जम जाती है। जैसे आपके पास सुविधा है उस हिसाब से आप बना सकते हैं। लेकिन सच में गर्मियों के मौसम में ये क्या गज़ब की बनती है। अभी तरबूज की सीज़न है तो आप भी ज़रूर अपने घर में एक बार इस रेसिपी को ट्राई करें। और ऊपर से लगा देते हैं हम सिल्वर फॉइल ताकि इसमें आइस ना जमे, क्योंकि हमें आइसक्रीम जमानी है, बर्फ़ नहीं जमानी है। तो इसके ऊपर लगा देते हैं हम रबड़।
ताकि ये अच्छे से पैक हो जाए। गिलास के ऊपर भी लगा देते हैं, अच्छे से पैक कर देते हैं ताकि एयर अंदर ना जाए बिल्कुल भी। अब हम इसमें बिल्कुल छोटे छोटे छेद कर देते हैं जिसमें ये लकड़ी वाली जो डंडी है ना इसमें आ सके। यदि आपके पास लकड़ी वाली जो ये डंडी होती है ना ये आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप जो घर में चम्मच तो होते ही हैं सभी के घर में, चम्मच ले लीजिए और उसको उल्टा डाल दीजिए चम्मच को, उससे भी आराम से आइसक्रीम बन जाती है और निकालने में और खाने में आसानी रहती है। ये देखिए मैंने एक छोटा चम्मच लिया है, उसको इस तरह से उल्टा डाल सकते हैं आप। मेरे पास ये लकड़ी वाली डंडी थी तो मैंने ये डाल दी है। सारी डाल के हम इसको रख देंगे फ्रिज में ओवरनाइट के लिए या फिर पाँच छः घंटे के लिए भी रख सकते हैं। तो देखिए मैंने ओवरनाइट के लिए रख दिया है और अगले दिन हम इसको निकाल लेते हैं और ऊपर से ये फॉइल हटा देते हैं। बहुत ही अच्छी हमारी आइसक्रीम जम के तैयार हुई है, देख सकते हैं आप। और ख़ासकर बच्चों को दिए बहुत ही पसंद आती है, गर्मियों का सीज़न है और बच्चों को दीजिए, बहुत ही मज़ा आने वाला है उनको, एकदम चुस्की की तरह इसके इसको एंजॉय करेंगे। थोड़ा सा हमने इसको पानी में अच्छे से डिप कर लिया है और ये देखिए आराम से निकल जाती है और वाह कितना गज़ब इसका कलर आया है और खाने में बड़ी ही मस्त लग रही है ये। और इसको भी हल्का सा पानी में डिप कर देते हैं और सिर्फ दो चीज़ों से हमने इसे बनाकर तैयार किया है, फालतू का झंझट भी नहीं है और मिनटों में बनकर तैयार हुई और ना गैस जलाने की ज़रूरत है, बिना गैस जलाए ये हमारी ठंडी ठंडी बहुत ही मज़ेदार आइसक्रीम बनकर तैयार है। देख सकते हैं कितनी गज़ब की बनी है। तो फ्रेंड आप भी एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही पसंद आएगी और बच्चे तो इसको चाव से खाएंगे, बहुत ही मज़ा आएगा उनको और बार बार मांगेंगे कि यही बनाओ। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दे। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।